तो ज्यानु जी, अब हमारी बात्चीत रिकॉर्ड हो रही है और इसके पीछे मक्सद है कि समझना की जो आप चाह रहे हो कि एप्सोर्ड वाइज हम चीजों को रिकॉर्ड करें और उसको एजे इनर्जी हम बाताबरण में डिसेमिनेट करें यदि वाज रिकॉर्ड साई नहीं हो पाती है तो वो रिकॉर्ड जी आज से पांस साल बाद आज से दस साल बाद मैनिफेस्ट करेंगे पतलब हमारा धे होना चाहिए कि क्या महापरवर्टित भारत संबव है पांच फंडामेंटल राइट भी मिलेंगे और जो आपकी गरीवी तो हटाई देगा आपको फंडामेंटल राइट तु एंप्लाइमेंट देगा फंडामेंटल राइट तु हेल्थ देगा फंडामेंटल राइट तु फूड देगा यहां फूड और हेल्थ को हमने दो अलग अलग पैरामीटर माना है मतलब एक में जो है ना कि food आप खा रहे हैं तो अच्छी health के लिए food is an important thing लेकिन health is much more than the food, right? तो fundamental right to the health and fundamental right to food और fundamental right to the security मतलब आप बताईए कि आज जो है दोसंत भारत में आजादी के 77 साल बाद अनी नियम कानूनों से क्यों गवर्ण हो रहे हैं जो अंग्रे जोने हमारी दमन के लिए बनाए थे, हमें अपमानित करने के लिए बनाए थे हमें उप्रित करने के लिए बनाए थे और प्रिक्रिया में उल्जाकर नियाय से बंचित करने के लिए बनाए थे तो ने अपनी सुगधा के लिए संगे और असंगे और सिविल ओफेंसेस में बाट दिया था मैं आपके कह रहा हूँ भारत के हर नागरिक के साथ जो भी अपराद हो चाहे बो थंगे हो चाहे बो असंगे हो चाहे बो सिविल ओफेंस हो यदी उसकी रिपोर्ट करने के लिए अभी जो आपको भटकना पड़ता है इसकी बचाए आपको आपके जगह पर ही रिपोर्टिंग हो जाए और उल्टे में आपको एक रिवेन्यू स्ट्रीम भी मिले लेकिन उसी समय यदि आप जूटी रिपोर्ट करेंगे या जूटी गवाई देंगे तो आपकी जिंदगी बहुत मुस्किल होने वाली है आपको बहुत हैवी पैनल्टी और जेल जाने की भी जरूवत पड़ सकती है तो यदि इतनी सारी चीजें 21 लक्षों के साथ संभव हैं और भारत सरकार के ऊपर एक पैसे का बोज नहीं आएगा बल्कि भारत सरकार के पास जो अभी पैसा हो जाएगी तो हमारा भारत सरकार से कहना है कि भाई साथ जब पैसे खर्श होनी रहे हैं आपकी आमदनी जो हैना बिस गुना हो रही है जो किसी भी इंफासर्चर डवलप्मेंट के लिए इंटरनल और एक्टरनल सिकूर्टी के लिए मोर देन सफिसियंट है तो भारत बास को टेक्स मुक्त कर सकते हैं और हर भारत बासी के दो एकाउंट होंगे एक अरणिंग एकाउंट और दूसरा कॉस्ट सेटलिंग डेविट एकाउंट आपके को जब भी पैसे की जरूरत होगी तो आपको अपने उस डेविट एकाउंट से या कॉस्ट सेटलिंग एकाउंट से 800 आपके जरीए पैसे मिल जाएंगे जी सर अपने मीटिंग कर लें सर एक बार बैठके अबन वह अबन जरूर करेंगे और हम चाहेंगे कि यह मीटिंग हम आपके करेले में करें और आपकी टीम के साथ उसे रिकॉर्ड करें तो एधी किसी कारण से हमारा जो सोच और चिन्तन है तो हमने ऐसा सोचा था कम से कम इतनी बात तो रिकॉर्ड पर रह जाएगी 至最終 जो है ना किसी ना किसी उससे बंदे हुए है और हर किसी को अपना पीट। पालने के लिए उतना धन तो पैदा करना ही यह होगा जो आपके और आपके बच्चों के लिए और अपने family के लिए पर्याप तो हमें उस चीज को बिना कंप्रोमाईज किये या हम अपनी इनर्जी का दो परसेंट पांच परसेंट या दस परसेंट इस कांग के लिए हम डेडिकेटेट कर सकते हैं तो हमारा तो कहना यह है कि मानी नरेंद मोदी जी जो हमारे बोर्ट से जीते हुए हैं यदि हम जो है इस महा दिन के माधार पर हम उनके हाथ अदी मजबूत कर सकते हैं और उनके पीछे हम सौकरोल लोग खड़े कर सकते हैं और यह सौकरोल लोग ना जातिक्स के कंसिडरेशन से बदे हुए हैं ना धरम के कंसिडरेशन से बड़े हैं ना छोटे-छोटे सामाजिक कंसिडरेशन से चुरिए से जुड़े हुए हैं बल्कि एक बड़े विजन से जुड़े हुए है। प्लान करके मीटिंग कर लेते हैं बिल्कुल और वो मीटिंग रिकॉर्डडेड होगी और उसके प्राइम फ्री भारत पर अपलोड करेंगे और उसके सोच यह रहेगी कि यदि हम नहीं कर पाए आगे तो कम से कम यह रिकॉर्ड पर रहेगा कि यह हमारा सोच और चिंतन था और हमारा यह उस भी सोच और चिंतन है कि यदि यह सब संबव है और भारत सरकार के खीसे से एक पैसा खर्च नहीं हो रहा है हलो, आजी सेर सुन्णों मैं, हाँ, तो हमारे बरतमान प्रदान मंत्री, जो हमारे जोने चुने हुए उन्हें ये काम अभी क्योंने चालू कर देना चाहिए, और हम जो इस काम के लिए उनके हाथ मजबूत करने के लिए, अपने ही परिवार के सदस, अपने ही दिस्तेदार, अपने ही मित्र, अपने आसपास रहने वाले पडोसी और जिन सिंख्टवनों के साथ हम जुड़े हैं, यह अम के दद दस लोगों को जोड़ कर संकल पे तो असाफिदीग करके उनको आगे दददस लोगों को जोड़ने के लिए वो करते है नि आपके लिया हाँ did पूरा आपका अप्रोस सुनी थी पूरी जब भी आप फ्री रहे और अभी आज तो थो थोड़ा सब्सक्राइब कर देंगे और हम लोग बैठकर जो हैना चच्छा करेंगे और बैठके उसे रिकॉर्डेड करेंगे जिसके किसी कारण से यह दिये नहीं फ्रक्टिफाई हो पाता है तो भी जो है यह रिकॉर्ड पे रहेगा कि हमारा सोच और चिंतन यह था जी जी बिल्कुल से बिल्कुल समझ गया मैं आपकी ओरिजन आपके पास रहना चाहिए चलिए जै भारत गरत आपके बाल चाहिचे जाए ऑगया जवारत प्रक्टिए जाए जाए जैवारत बंदेश।